सो गाईज आप देख सकते हो अभी मेरा एचपी चार सो है और एनिमी का एचपी दो सो है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैं हम पर अनलिमिटेड एचपी कारेक्टर कॉमिनेशन यूज किया हूँ जिसके वज़े से मेरा एचपी इतना जादा बढ़ चुका है अगर आप भी ऐस अगर ना चाहते हो दन वीडियो को लास तक देख लो सो है गाईज वालकम बैक टू दो ब्रैंड न्यू वीडियो मैं हूं स्ट्रोम सकती और मुझे पता है पता है कि वोईस गंदा सुनाई देरा है क्योंकि भाई लोग मुझे हो चुका है कोल्ड और फीवर तब ये जाते हैं उनमें से लगबग सारे बंदे इन कॉमिनेशन को यूज करते हैं जो मैं आपको दिखा कर डीटेल में बताने वालो हमारा पहला कॉमिनेशन रहेगा अनलीमिटेड एसपी कारेक्टर कॉमिनेशन जी हां इसको ही मैं स्टार्टिंग में यूज किया था सेकेंड जो है वो सबसे इंपोर्टेंट खतरना कॉमिनेशन है जिसका नाम है साइलेंट किलर कॉमिनेशन सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अनलीमिटेड एसपी कॉमिनेशन से बढ़ एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप में इसे बहुत सारे बंदे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आपकी कल्फेंट से भी इंपोर्टेंट जो कि है जेन कारेक्टर जो कि आपको इंस्टेंट 120 एच्पी देती है देखो यहां पर मेरा एच्पी 200 है और मैं जैसे ही जेन की अबिलिटी को आउन करता हूं मेरा एच्पी 320 तक बढ़ जाता है और यहां पर आपको यह बात का अबडेट पर और 22 मार्च को ओवी 39 अबडेट आएगा जिसमें जेन की अबिलिटी को थोड़ा बहुत कम कर दिया जाएगा बड़े तब भी आपको ज्यादा एच्पी जरूर देगी सेकंड कारेक्टर जो किस कॉमिनेसिंट में आपको रखना है वो है एंटोनियो कारेक् करने से आपको maximum 50 HP देगा बड़ेस का एक कंडिशन है लुकेट आपको तब भी 50 HP देगा जब दो एनिमी को किल करोगे एक एनिमी को किल करने से 25 HP मिलेगा दो किल करने से 50 HP अगर आप ए तीन कारेक्टर को एक साथ में यूज करते हो पहले आपका 200 HP होगा प्लस जेन का 120 HP प इसका नाम है हयातो करेक्टर आप पूछो के हयातो ही क्यों देखो हयातो यहां पर defense याई आपको एनिमी के गोलीओं से बचाने के साथ साथ आपको attack करने में भी मदद करेगा मतलब आपका गोली का damage एनिमी को थोड़ा ज्यादा पड़ेगा हयातो का armor penetration के वज़े से हयातो को यूज़ करने से आपको यह दो तगड़ा फाइदा मिलेगा अगर आप इस अनलिमिटेड एच्पी कॉम्बिनेशन को और ज्यादा खतरनाक बनाना चाहते हो दिना पर एच्पी बुष्टर का यूज़ कर सकते हो जो कि आपको एक्स्ट्रा 20 एच्पी देता है ऐसे आपका एच्पी 430 हो जाएगा जो कि एनिमी का 200 एच्पी से दो गुना से भी जादा है अब भी बढ़ते हमारा नेक्स्ट कॉम्बिनेशन के दरफ जो कि है जोन सर्वाइबिंग कॉम्बिनेशन इसको यूज़ करके आप आराम से जोन के बाहर रेकर रैंक्पूस कर पाओगे इस टाइम के आपका एच्पी को धीरे धीरे बढ़ाता रहेगा सेकेंड नंबर कैरेक्टर जो कि इस कॉम्बिनेशन में आपको रखना है वो है कापिल्ला कैरेक्टर जिसका काम यह है आप जो भी हेल्थ आइटम यूज़ करोगे मेड़किट हो गया या फिर इनहेलर हो गया क कापिल्ला आपका हेल्थ को और जादा बढ़ा देगी मतलब एक मेड़किट यूज़ करने से आपको 75 HP मिलता है अगर आप कापिल्ला को लेते हुए वही सेम एक मेड़किट यूज़ करते हो आपको 75 HP के बदले 95 HP मिलेगा एसे ही इनहेलर को यूज़ करने पर भी आपको नॉर्मल से जादा HP मिलेगा ओके हमारा तीन नंबर कारेक्टर जो कि इस कॉंबिनेशन में रहेगा वो बहुत जादा जरूरी है देखो आप जब भी जोन के बाहर रहेकर रैंक पूस करोगे दिन आपका HP को बहुत जल्दी जोन खाता रहेगा और उसके ऊपर से खुदान सकता है ओके लास्ट कारेक्टर जो किस कॉंबिनेशन में रखना है वो मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा खतरनाक और गाम का कारेक्टर है जिसका आज़ीए जिसका नाम है मिसा कारेक्टर देखो बाहर रेकर सर्वाल तो कर सकते हो बड़ टीन नुर जरने के बाद इन्फिप जोन के अंदर जाना ही पड़ेगा यहां पे बहुत सारे एनिमी आपके इंतजार में होंगे जोन के बाहर से आप जबी जोन के अंदर आओगे वो आपको आने ही नहीं देंगे बड़े मिसा कैरेक्टर आपको इस सिच्वेशन से निकाल सकती है मिसा को यूज करके आप गाड से अंदर आ जाओगे और वो देखकर भी आपका कुछ करने ही पाएगा ओके अब ही पड़ते हमारा लास्ट एंस सबसे ज्यादा खतरनाक कॉंबिनेशन के तरफ जो की है साइलेंट किलर कॉंबिनेशन इस कॉंबिनेशन में जो आपको पहला कारेक्टर यूज करना है वो ह जो अब कहां से अनिमी को मारोगे अनिमी आसाली से पता नहीं लगा पाएगा और दूसरी बात अगर आप रफाईल से किसी को नौक करते हो इन गन को यूज करके बो दो सेकेंड में ही मर जाएगा उसका टिम में उसको बचा नहीं पाएगा इस कॉंबिनेशन का सेटेंड बताने से बेले इस combo में आपके पास एक important चीज होनी चाहिए और वो है mini launchpad जो कि कुछ ऐसा दिखता है इसका use करके आप ऐसे ऐसे जगा में चड़ सकते हो जहां पर कोई बिस्वासी नहीं करेगा यहां पर कोई छुप कर मार सकता है इसके लिए आपको resupply map को loadout में लेकर जाना है जैसे आप आसानी से कोई भी जगा में चड़ कर छुप सकते हो और enemy को आसानी से मार सकते हो इस combination में second character आपको रखना है maro character क्यों रखना है अगर आप कोई height place पर चड़ कर किसी को मार रहे हो simple बात है enemy दूर होगा जिसको बहुत कम damage पड़ेगा अगर आप maro को use करते हो maro का खासियत है अगर enemy दूर होगा तो आपका गोली का damage उसको जादा पड़ेगा तो छुपे हुए आप दूर दूर से enemy को मार पाओगे और वो पता नहीं लगा पाएगा आप कहां से मार रहे हो क्योंकि रफाइल के मदद से आपका gun silent भी हो जाएगा ओके third character जो किस combination में आपको रखना है जिसके मदद से enemy आपसे छुप नहीं पाएगा और वो है moco character moco को यूज करके अगर आप किसी enemy को मारते हो तो वो कहां भाग रहा है कहां पर छुपा है आपको blue color के tag से पता लग जाएगा और अगर by chance वो बंदा बचने के लिए glow लगाता है तो हमारा next character को यूज करके आप उसको आसानी से मार दोगे चाहे आपके पास कोई भी gun क्यों ना हो तो हमारा last and सबसे ज़्यादा खतरना character जो रहेगा इस combination में वो है iris character जिसका खतरनाक ability है आप iris character का use करके enemy को किसी भी gun से glow ल के आर पार भी मार सकते हो एनिमी अगर आपसे बचने के लिए glow लगाता है तो आप glow ल के आर पार मार के उसको आसानी से निप्टा दोगे अगर आपके पास एक character नहीं है ओबी 39 update के बाद यानि 22 March के बाद free fire अपने सारे पुराने characters को free में देने वाला है ये मैं नहीं बोलना हूँ खुद free fire ने लिखा है तो आप इस combination में iris character का यूज़ करके glow ल के पीछे चुपने वाले enemy को आसानी से silently निप्टा पाओगे तो यार ये थे वो तीन तगड़े combination जिसको यूज़ करके grandmaster player rank push करते हैं इसका आप भी यूज़ करके full map में heroic and grandmaster तक पहुँच पाओगे और comment में बताओ इन तीनों में से आपका favorite combination कौनसी है और आप किसको यूज़ करके खेलने वाले हो और अगर आपको कुछ stylish and खतरनाक headshot trick सीखना है बीच वाली वीडियो को click करके देख लो जिसको बाहर country के players use करके तगड़ा headshot लगाते हैं भाई क्या ही खतरनाक trick है यार एक बार जरूर देखना